हेलो there students, कैसे हैं आप सब लोग? मैं मोइन पठान एक बार फिर से आप सब लोगों के सामने, और आज आज हम लोग करने वाले हैं क्या? आज हम लोग करने वाले हैं हमारे chapter the end of bipolarity का एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं टाइमलाइन को, यानी कि हम लोग देखेंगे कि यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट कैसे होता चला गया, उसकी टाइमलाइन क्या है, और हम लोग देखेंगे कि gorbachev ने जो reforms लाए थे उसकी वजह से प्रॉब्लम्स क्या क्या आई थी, ठीक है, वो सारी की सारी चीज़ें देखेंगे हम लोग। इस बंदे को परेशान होते हुए देखेंगे, ठीक है। तो पूरी की पूरी वीडियो देखना, बहुत मज़ा आने वाला है आप सब लोगों को। आप सबका स्वागत करता हूं मैं अड्डा 24/7 पर, जो कि आप लोगों के लेकर आता है बहुत सारे important important educational related videos, बहुत सारे इन्फॉर्मेशन, बहुत सारे शॉर्ट्स, बहुत सारे नोटिफिकेशंस, बहुत सारे अपडेट्स, और आप सबकी हेल्प करता है आपके एग्जाम में मार्क्स को रेज करवाने में और आपका एग्जाम क्लियर करवाने में। तो आइए शुरू करते हैं। Gorbachev's reform created a situation of tug of war. तो ये क्या बोल रहा है कि gorbachev के gorbachev ने जो कहा था कि मैं रिफॉर्म लाना चाहता हूँ, इकोनॉमिकल सिस्टम, पॉलिटिकल सिस्टम को चेंज करना चाहता हूँ, पेरिस्ट्रोइका की बात करी इसने, ग्लासनॉस्ट की बात करी इसने, तो इसके रिफॉर्म लाने की सिचुएशन की वजह से हुआ क्या आखिर? देखिए क्या बोल रहा है ये, lost support on all sides and divided public opinion. अब देखिए mikhail gorbachev ने जब कहा कि मुझे reforms लाने, तो लोग तो खुश थे नहीं, पब्लिक खुश नहीं है, कम्युनिस्ट पार्टी के जो लीडर्स हैं, कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर्स वो लोग खुश नहीं है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि gorbachev जो है उसकी सिचुएशन कुछ इस तरीके से थी कि इसको संभालो या इसको संभालो, आगे ना, मतलब टग ऑफ वॉर हो गया था, इधर जाओ या उधर जाओ, उधर जाओ या इधर आओ, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? टग ऑफ वॉर वाली सिचुएशन बन गई थी। Even those who were with him became disillusioned as they felt that he did not adequately defend his own policies. जो लोग gorbachev के साथ थे उन लोगों को भी ऐसा फील हुआ कि भैया gorbachev तो करना क्या चाहता है ये तो बता दे, है ना, हमें समझ में नहीं आ रहा तू करना क्या चाहता है, ठीक है, हम तेरे साथ है लेकिन हम कंफ्यूज बहुत ज़्यादा है कि तू करना क्या चाहता है। अगर तुझे reforms लाने तो जल्दी से ले आ, और अगर नहीं लाने तो वैसे बोल दे, क्योंकि लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, कम्युनिस्ट पार्टी वाले लीडर्स अलग हो रहे हैं हमसे, ठीक है। और gorbachev बेचारा क्या हो जाता है, परेशान हो जाता है, जैसे कि आप लोगों को फोटो में दिख रहा है। Were there only economic and political reasons for the disintegration of the Soviet Union? इसका मतलब क्या, gorbachev जो है वो सपोर्ट तो लूज कर चुका है, है ना, अब उसका सपोर्ट ना तो पब्लिक दे रही है और ना ही कम्युनिस्ट पार्टी वाले लोग दे रहे। लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्या यूएसएसआर जो है सिर्फ और सिर्फ gorbachev के reforms वाली बात की वजह से आ, टूटना शुरू हुआ, डिसइंटीग्रेट होना शुरू हुआ, या फिर और भी कुछ इकोनॉमिक और पॉलिटिकल reforms थे, या फिर इकोनॉमिक और पॉलिटिकल reforms हम लोग देख चुके, क्या इसके अलावा भी कुछ था जिसकी वजह से यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हुआ? क्या कोई और रीजन हो सकता है, है ना? चलो इकोनॉमिकल सिस्टम खराब था, ठीक है, पॉलिटिकल सिस्टम खराब था, ठीक है, gorbachev ने आकर बताया कि भैया इकोनॉमिकल और पॉलिटिकल सिस्टम को ठीक करने की जरूरत है, reforms लाने की जरूरत है, क्या सिर्फ इसी वजह से यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हुआ या और कोई रीजन है? आइए देखते हैं।
देखिए क्या बता रहा है। The rise of nationalism and the desire for sovereignty within various republics, including Russia and the Baltic republics, Estonia, Latvia, Lithuania, Ukraine, Georgia and others, proved to be the final and most immediate cause for the disintegration of the USSR. अब अगर आपसे को-, कोई पूछे कि यार यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट होने का सबसे इमीडिएट कॉज क्या था, मतलब किस वजह से यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हुआ, तो आप तो एक आंसर ये दोगे कि सर क्योंकि gorbachev ने reforms की बात करी थी इस वजह से डिसइंटीग्रेट होना स्टार्ट हो गया था यूएसएसआर, ठीक है। और दूसरा, दूसरा आप लोग आंसर दोगे राइज ऑफ नेशनलिज्म। क्या आंसर दोगे? Rise of nationalism. कह रहे सर इसका क्या मतलब है राइज ऑफ नेशनलिज्म का? राइज ऑफ नेशनलिज्म का मतलब है कि लोगों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना पैदा होनी स्टार्ट होगी। राष्ट्रवाद की भावना क्या होती है? अपने देश के लिए, अपनी जगह के लिए प्यार, है ना, और इतना प्यार, इतना प्यार कि अपने देश को, अपनी जगह को हम रूल करेंगे, इसको कहते हैं हम लोग क्या? राष्ट्रवाद, नेशनलिज्म, ठीक है। तो ये जो ईस्ट यूरोपियन कंट्रीज थी, ये जो आठ ईस्ट यूरोपियन कंट्रीज थी, इनमें राष्ट्रवाद की भावना आनी स्टार्ट हो गई। क्यों? हम लोगों ने देखा था कि ये ईस्ट ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज जो थी, ये बार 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 यूएसएसआर को, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट को कह रही थी कि हम लोगों को ऑटोनॉमी दे दो और यहाँ पर हम रूल करेंगे, रहेंगे यूएसएसआर के अंडर में, ठीक है। लेकिन उन लोगों को मौका नहीं मिला। क्यों? क्योंकि, क्योंकि यूएसएसआर में जो रूल था वो सेंट्रलाइज्ड रूल था, कम्युनिस्ट पार्टी ही रूल करती थी, एक ही जगह पर बैठ के रूल करती थी, ठीक है। अब इन लोगों को मौका मिल गया किस चीज़ का? इन लोगों को मौका मिल गया प्रोटेस्ट करने का, क्योंकि mikhail gorbachev प्रोटेस्ट में बीच में आकर ये तो समझा तो नहीं रहा है उनको, प्रोटेस्ट रोकने की कोशिश नहीं कर रहा है, है कि ना। तो इन लोगों को क्या मौका मिल गया? इन लोगों को मौका मिल गया अपना राष्ट्रवाद की फीलिंग अब शो करने का और ये बताने का कि भैया हम लोगों को इंडिपेंडेंट होना है, ठीक है। ये बताने का कि हमारी कंट्री को हम रो-, हम रूल करेंगे और अब हमें यूएसएसआर गवर्नमेंट के अंडर में या कम्युनिस्ट गवर्नमेंट के अंडर में रहने की ज़रूरत नहीं है। हम, हम लोग अब क्या होना चाहते हैं? इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं, आज़ाद होना चाहते हैं, ठीक है। देखिए क्या बता रहा है, कौन से कौन से स्टेट्स थे ये, खास करके बाल्टिक रिपब्लिक्स। इसमें रशिया भी था। रशिया खुद कह रहा है कि मुझे इंडिपेंडेंट होना है। रशिया खुद क्या कह रहा है? इंडिपेंडेंट हो रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने देखा कि रशिया में बोरिस येल्सिन कम्युनिस्ट पार्टी छोड़ के जा चुका है, है कि ना, ठीक है। और बोरिस येल्सिन जब कम्युनिस्ट पार्टी छोड़ के जा चुका है, कम्युनिस्ट पार्टी के जो हार्ड लाइनर्स है वो क्या करेंगे? gorbachev को उठा के पावर अपने हाथ में भी ले लेंगे, ठीक है, आगे चल के। लेकिन इस टाइम पीरियड में क्या हो रहा है, जो ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज है, इस, इनका नेशनलिज्म इस लेवल पर पहुंच चुका है कि इनको अब आज़ादी चाहिए ही चाहिए, और रशिया को भी चाहिए। रशिया भी कह रहा है कि अब हम लोगों को डेमोक्रेसी चाहिए जैसे वेस्ट में है, ठीक है। अब हम लोगों को क्या चाहिए? टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट चाहिए जैसे कि वेस्ट में है। अब हम लोगों को फंडामेंटल राइट्स चाहिए जैसे कि वेस्ट में है, ठीक है। तो ये सारी की सारी बातें हो रही है। अब ध्यान सुनिए, बाल्टिक रिपब्लिक्स कौन सी कौन सी, ये पेपर में क्वेश्चन आता है, है ना, which one of the following is a Baltic republic, या फिर ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि which one of the following is not a Baltic republic. तो ये तीन नाम है, एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया, इन तीनों को याद रखना है आप लोगों को। बाल्टिक रिपब्लिक्स क्यों बोला जाता है इनको, बाल्टिक स्टेट्स भी बोला जाता है इनको, क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये बाल्टिक, अ, सी के आसपास है। आइए दिखाता हूँ मैं आप लोगों को, ये देखिए, ये बाल्टिक सी दिख रही होगी आप लोगों को, दिख रही है, ठीक है। और बाल्टिक सी से लगा हुआ है एस्टोनिया, लातविया और लिथुआनिया, ठीक है, इस वजह से इन तीन स्टेट्स को क्या बोला जाता है, बाल्टिक स्टेट्स बोला जाता है। याद रखना, पेपर में आता है। ठीक है, दोबारा से पीछे आते देखिए क्या बता रहा है, there are different view on this. ठीक है, अब ये जो राइज ऑफ नेशनलिज्म है कि राष्ट्रवाद की भावना की वजह से, एक तो पॉलिटिकल सिस्टम खराब था, इकोनॉमिक सिस्टम खराब था, लेकिन राष्ट्रवाद की भावना इतनी ज़्यादा आ गई थी लोगों में कि लोग अब इंडिपेंडेंट होना चाहते थे। ठीक है, लेकिन जो पॉलिटिकल साइंटिस्ट है, सोशल साइंटिस्ट है, उन लोगों के अलग अलग व्यूज़ है। कुछ कह रहे कि नहीं भैया ऐसा नहीं था, कुछ कह रहे कि हाँ भैया ऐसा था, कुछ कह रहे कि reforms की बात नहीं भी करता तो भी क्या होता, तो भी नेशनलिज्म जो है उनको इंडिपेंडेंट करने पे मजबूर करता। ठीक है, आइए देखते हैं क्या व्यू पॉइंट्स हैं उनके। Nationalist urges and feelings were very much at work throughout the history of the Soviet Union, and that whether or not the reforms had occurred, there would have been an internal struggle within the Soviet Union. तो कुछ पॉलिटिकल साइंटिस्ट क्या कर रहे हैं, कुछ पॉलिटिकल साइंटिस्ट कह रहे हैं कि देखिए भैया तुम लोग जो है gorbachev के reforms के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हो और तुम लोग बोल रहे हो कि gorbachev के reforms की वजह से लोगों लोगों का लोगों के अंदर का नेशनलिज्म जागा, लोगों के अंदर का राष्ट्रवाद जागा, और ये जो राष्ट्रवाद जागा इसकी वजह से ये लोग इंडिपेंडेंट होने की बात करी। लेकिन इन लोगों का ये भी कहना है कि अगर reforms की बात वो ना करता, gorbachev अगर reforms की बात ना भी करता तो भी लोगों के दिल में बहुत टाइम पीरियड से अपने कंट्री को रूल करने की राष्ट्रवाद की भावना जो है वो बढ़ती चली जा रही थी और कभी ना कभी आगे जाकर प्रोटेस्ट होते और ये लोग अपनी आज़ादी मांगते। ठीक है, this is a what if of history, but surely it is not an unreasonable view given the size and diversity of the Soviet Union and its growing internal problems. और ये क्या बोल रहा है, ये एक व्हाट इफ है हिस्ट्री का। व्हाट इफ ऑफ हिस्ट्री मतलब क्या, अगर reforms ना लाए होते तो तो भी क्या होता, ये लोग प्रोटेस्ट करते हैं, ये लोग आज़ादी मांगते हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ठीक है, लेकिन ये एक अनरीजनेबल कंडीशन नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हम लोग ने देखा था कि वो जो ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज थे या फिर सेंट्रल एशियन कंट्रीज थे, ये लोग ऑटोनॉमी तो मांग ही रहे थे और इनका रीज़न भी अच्छा है ऑटोनॉमी मांगने का, क्यों यूएसएसआर बहुत बड़ा है, बहुत मतलब पंद्रह कंट्रीज से मिलकर एक अगर यूएसएसआर बन रहा है, इसका मतलब क्या, उनका रिलीजन अलग, कल्चर अलग, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत सारी चीज़ें अलग है, है ना, रहना सहना अलग है, है ना, फैमिली सिस्टम अलग है। तो इन सब लोगों को क्या करना है, इन सब लोगों को आज़ादी, आज़ादी तो नहीं कह सकते, ऑटोनॉमी चाहिए थी, सेल्फ रूल चाहिए था स्टार्टिंग से। ठीक है, और reforms लाते या ना लाते, ये लोग क्या मांगते हैं, अपनी आज़ादी मांगते हैं आगे चलकर। ठीक है, एक व्यू पॉइंट तो ये है। दूसरा व्यू पॉइंट क्या है, others think that Gorbachev's reform speeded up and increased nationalist dissatisfaction to the point that the government and rulers could not control it. और दूसरे लोग क्या बोल रहे हैं कि gorbachev के reforms ने इनके नेशनलिस्ट अर्जेस को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ठीक है, मतलब क्या, मतलब हाँ, इन लोगों के दिल में ये था कि हम लोग कभी ना कभी आज़ाद हो जाएंगे, हमें हम लोग अपने एरिया को खुद रूल करेंगे। लेकिन gorbachev ने जब बात करी reforms करने की तो हुआ क्या, लोग डिससेटिस्फाई हो गए और लोग डिससेटिस्फाई होने की वजह से और ज़्यादा इनके नेशनलिस्ट अर्जेस बढ़ गए, राष्ट्रवाद की भावना इनके अंदर बढ़ गई और ये लोग बोलने लगे कि भैया अब हमें कम्युनिस्ट पार्टी के अंडर में रहना ही नहीं है, यूएसएसआर में रहना ही नहीं है, हम लोगों को आज़ादी दे दो, है ना। और gorbachev के reforms करने वाली बात ने इस प्रोसेस को स्पीड अप कर दिया, तेज़ कर दिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते, आई होप आप लोगों के ये समझ में आ गया होगा। बाल्टिक सी देख लिए हम लोगों ने, बाल्टिक स्टेट्स देख लिए। Ironical point to be noted, ठीक है। आयरनी क्या होती है? Irony, what is an irony? Irony होती है किसी चीज़ को, किसी चीज़ को हम कुछ समझते हैं लेकिन होता उल्टा है, है ना। एग्जाम्पल के तौर पे आ, आप लोग, एक नाम है, एक ब, एक बच्चा है जिसका तुम लोगों ने नाम रखा हुआ है बिग शो, ठीक है। अब जैसे बिग शो तुम लोग सुनते हो तो क्या लगता है कि एकदम तगड़ा बंदा आएगा, है ना, हाइट एकदम साढ़े छः फुट, ठीक है, और आता है एकदम कतई चिग्गा, ठीक है, पतला पतला सा, ठीक है, हाइट इतनी सी छोटी सी, ठीक है, और क्या, और कुपोषण का शिकार टाइप, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब आयरनी हो गया। आयरनी का मतलब क्या, जो जैसा सोचते हैं अपन उसका उल्टा हो गया, ठीक है। अब ध्यान सुनो, इसमें ironical point to be noted क्या होगा, ये होगा कि पहले जब यूएसएसआर की बात कर रहे थे और कभी पहले सोचते थे कि यूएसएसआर जब टूटेगा तो सबसे पहले इनसे अलग कौन होगा, तो ऐसा माना जाता था कि सबसे पहले इनसे अलग हो जाएगा वो कंट्रीज़ जो सेंट्रल एशिया में है, सेंट्रल एशियन कंट्रीज जैसे कि Kazakhstan, Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kyrgyzstan, ये कंट्रीज़ क्या हो जाएगी, पहले अलग हो जाएगी और ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज इनकी लॉयल रहेगी। लेकिन होता उल्टा है, ठीक है। ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज पहले भागती है, जिनके ऊपर सबसे ज़्यादा पैसा लगाती है यूएसएसआर, ठीक है, वो सबसे पहले भागती है, और जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज है वो लॉयल रहती है, ठीक है। और वो सेंट्रल एशियन कंट्रीज यूएसएसआर के टूटने टूटते हुए भी यही बोलते हैं कि हमें यूएसएसआर का पार्ट ही रहना है, हाँ कि ना, ये हम लोग देख के भी आ चुके हैं, ठीक है। दूसरी चीज़, क्यों ऐसा माना जा रहा था कि सेंट्रल एशियन कंट्रीज जो है उनको क्या होना है, अलग होना है, ठीक है, इस वजह से माना जा रहा था ऐसा क्योंकि सेंट्रल एशियन कंट्रीज जो है मोस्टली इनका कल्चर और इनके इनका जो रिलीजन है ये कंप्लीटली डिफरेंट है बाकी यूएसएसआर से। जैसे सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स वाले लोग जो है वो खाना बदोश लोग थे, है ना। खाना बदोश का मतलब क्या, मतलब बंजाराज टाइप लोग थे, ठीक है, खाना पीना सुखी रहना आराम से, ट्राइबल लोग थे, ठीक है। और क्या कल्चर इनका पूरा ट्राइबल कल्चर था। प्लस ये लोग जो लोग थे ये आ, इनका रिलीजन इस्लाम था, है ना, मुस्लिम्स थे सारे के सारे। बाकी यूएसएसआर में अगर हम लोग देखें तो बाकी यूएसएसआर में मोस्टली लोग जो थे वो क्रिश्चियंस थे। तो ऐसा माना जाता था कि जब भी अलग होने की बात आएगी तो सेंट्रल एशियन कंट्रीज पहले भाग जाएगी, है ना। लेकिन ऐसा होता नहीं है, उल्टा होता। देखिए कैसे। During the Cold War, many thought that nationalist unrest would be the strongest in the Central Asian republics given their ethnic and religious differences with the rest of the Soviet Union and their economic backwardness. ठीक है, तो ऐसा माना जा रहा था कि जो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स है, है ना, पता है ना कहाँ पर है ये, रशिया, रशिया के नीचे ये सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स है चार पांच, ठीक है। ऐसा माना जा रहा था कि ये लोग पहले क्या करेंगे, भागेंगे, अलग हो जाएंगे जब जब भी राष्ट्रवाद की भावना लोगों के अंदर आएगी तब, ठीक है। लेकिन क्यों ऐसा माना जा रहा था? क्योंकि इनका एथनिक कंपोजिशन अलग है, सोशल सिस्टम अलग है और इनका रिलीजन भी अलग है। इसी वजह से माना जा रहा था कि ये लोग सबसे पहले भागेंगे, लेकिन ऐसा होता नहीं है, ठीक है। Against the expectation, nationalist dissatisfaction with the Soviet Union was strongest in the more European and prosperous part in Russia and the Baltic areas as well as Ukraine and Georgia. और ये बोल रहा है कि ऐसा हुआ नहीं, हुआ बल्कि ये कि जिसके ऊपर यूएसएसआर ने सबसे ज़्यादा पैसा लगाया, यानी कि रशिया के ऊपर, यानी कि ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ के ऊपर, यूक्रेन के ऊपर, जॉर्जिया के ऊपर, ठीक है, जिसको यूएसएसआर ऐसा समझता था कि ये भाई साहब मेरे क्या है, सबसे लॉयल बंदे हैं, है ना, लेकिन वो निकलते हैं क्या, आस्तीन के सांप। समझ में आया नहीं है, ठीक है। तो हुआ क्या, सोचा जा रहा था कि सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स पहले भागेगी, लेकिन भागा कौन सबसे पहले? रशिया भागा। भागा कौन सबसे पहले? यूएसएसआर से अलग होने के बाद सबसे पहले किसने करी? ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज ने करी, जॉर्जिया ने करी, यूक्रेन ने करी, ठीक है। आगे आते, Ordinary people here felt alienated from the Central Asians and from each other and concluded also that they were paying too high an economic price to keep the more backward areas within the Soviet Union. अब देखो, ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज और रशिया कभी भी इन सेंट्रल एशियन कंट्रीज से खुश नहीं था। कौन नहीं था? ये रशिया और ये जो आठ ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज है, ये लोग कभी भी रशिया से, ये लोग कभी भी सेंट्रल एशियन कंट्रीज से खुश नहीं थे। क्यों खुश नहीं थे? रिलीजन की वजह से? नहीं, नहीं, रिलीजन का यहाँ पे कोई लेना, लेना देना नहीं है। एथनिक कॉम्पोजिशन की वजह से? नहीं, बिल्कुल नहीं। इन कंट्रीज को लग रहा है, ऊपर वाली कंट्रीज को, कि ये सेंट्रल एशियन कंट्रीज बहुत ज़्यादा बैकवर्ड है और इनको हम लोग अपने साथ रख के इनके ऊपर पैसा खर्च करके बहुत ज़्यादा नुकसान करवा रहे हैं। ये हमारे ऊपर बर्डन की तरह एक, एक बोझ है हमारे पे जिसको हम लोग धोए फिर रहे हैं ऐसे ऐसे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ठीक है। लेकिन कहते हैं ना कि जो गरीब होते हैं वही क्या करते हैं, वही लॉयल्टी दिखाते हैं, ठीक है। तो वही गरीब क्या करते हैं, क्यों गरीबों के पास होता क्या है, गरीबों के पास लॉयल्टी और इज्जत के अलावा कुछ होता नहीं है, ठीक है। तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग गरीब जो होते हैं ये अपनी लॉयल्टी चेंज नहीं करते, अपनी इज्जत बरकरार रखते और यूएसएसआर का हाथ छोड़ते नहीं है, ठीक है। लेकिन जब यूएसएसआर मर ही जाएगा तो ये लोग कहाँ जाएंगे, तो ये लोग भी क्या होने वाले हैं, अलग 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 होने वाले हैं, ठीक है। आगे आते आगे आते ये देखिए, ये रशिया है, ठीक है। तो रशिया अलग होने की बात करेगा। रशिया के साथ साथ ये देखो, ये सारे के सारे ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज, ये क्या कहेंगे कि हम लोग अलग होंगे। और ये जो कंट्रीज है, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan, ये लोग कहेंगे कि भैया हमें तो तुम्हारे साथ ही रहना यूएसएसआर, हमें अलग मत करो, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, टाइमलाइन देखते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सारे क्वेश्चंस फंसते हैं इसमें से, इसलिए ध्यान से देखना है इसको। Timeline of disintegration of the Soviet Union, Soviet Union कैसे डिसइंटीग्रेट होता चला गया। 1985 मार्च की बात करें, Mikhail Gorbachev elected as the general secretary of the Communist Party of the Soviet Union. तो मार्च 1985 ईयर याद रखना है अपने को सिर्फ, ठीक है। मंथ याद नहीं भी रखोगे तो भी चलेगा, लेकिन सीक्वेंस में जरूर याद रखना है ना। तो 85 में पहले ये हुआ था, फिर वो ये हुआ था, फिर ये हुआ था, ठीक है।
मार्च 1985 में क्या होता है, mikhail gorbachev को बना दिया जाता है soviet union के कम्युनिस्ट पार्टी का जनरल सेक्रेटरी। सबसे इंपॉर्टेंट बात, ठीक है। जैसे जनरल सेक्रेटरी बनाया जाएगा वैसे ही कुछ महीनों बाद ये क्या बोलेगा, reforms करने की बात करेगा, है ना। Appoints Boris Yeltsin as the head of the communist party in Moscow. ये क्या करेगा mikhail gorbachev, gorbachev जैसे ही क्या बनेगा, जनरल सेक्रेटरी बनेगा, जैसे ही जनरल सेक्रेटरी बनेगा वैसे ही gorbachev बोरिस येल्सिन की पोजीशन को, बोरिस येल्सिन की पोजीशन को बढ़ाएगा पार्टी में, मतलब इसकी पोजीशन को रेज करेगा, आगे ना। पहले छोटा मोटा नेता होगा, ठीक है, इसको ऊपर लाएगा, ऊपर लाएगा, ऊपर लाएगा, अच्छी पोजीशन में बिठा देगा। और इसके साथ साथ क्या करेगा mikhail gorbachev बोरिस येल्सिन को, बोरिस येल्सिन को मेयर बना देगा, mayor of Moscow, Moscow city का हेड बना देगा। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, तो अब सीन क्या हो रहा है कि mikhail gorbachev 1985 में क्या बन रहा है, जनरल सेक्रेटरी बन रहा है, बोरिस येल्सिन की इसने पोजीशन बढ़ा दी है और मॉस्को की कम्युनिस्ट पार्टी का इसको क्या बना दिया, हेड भी बना दिया इसने, ठीक है। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, initiates a series of reforms in the Soviet Union. और soviet union में, soviet union में reforms करने की बात करेगा कौन, mikhail gorbachev, मार्च 1985 में, ठीक है। दो reforms कौन से हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। देखिए इधर ये टाइम मैगजीन है, है ना, 1985 के टाइम मैगजीन है और टाइम मैगजीन के प्रोफाइल के ऊपर उस टाइम पीरियड में जो सबसे बड़ा चेहरा था वो कौन था, mikhail gorbachev, ठीक है। क्यों? क्योंकि चर्चा में सबसे ज़्यादा था, है ना। हम लोग देखते हैं कि शाहरुख खान का कई बार नाम आया, दीपिका पादुकोण आ चुकी है इसके ऊपर, है ना, शायद प्रियंका चोपड़ा भी आ चुकी है इसके ऊपर। तो टाइम मैगजीन का जो कवर फोटो है ये हमेशा चर्चाओं में रहता है। तो 1985 में जो चर्चाओं में था टाइम मैगजीन के कवर पिक पे वो था mikhail gorbachev, ठीक है। 1988 में देखते क्या हो रहा है, तीन साल बाद, ठीक है, reforms करने की बात करी, अनरेस्ट होना स्टार्ट हो चुका है, प्रोटेस्ट वगैरह होने स्टार्ट हो चुके हैं। देखते क्या हो रहा है। Independence movement begins in Lithuania, later spreads to Estonia and Latvia. अब 1988 का ये वाला क्वेश्चन पेपर में बार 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 पूछा जाता है कि सबसे पहले इंडिपेंडेंस मूवमेंट कहाँ पर स्टार्ट हुआ, तो सबसे पहले इंडिपेंडेंस मूवमेंट स्टार्ट होता है लिथुआनिया में। कहाँ स्टार्ट होता है? लिथुआनिया, ठीक है, याद रखना हम लोगों को लिथुआनिया। और लिथुआनिया, एस्टोनिया और लातविया तीनों बाल्टिक स्टेट्स है, हाँ कि ना, ये बाल्टिक रिपब्लिक्स है, बाल्टिक कंट्रीज है, ठीक है। तो जैसे ही लिथुआनिया में इंडिपेंडेंस मूवमेंट स्टार्ट हो जाएगा तो लिथुआनिया का देखा देखे एस्टोनिया भी करेगा और लातविया भी करेगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट। एक और चीज़ याद रखना, पेपर में ये भी क्वेश्चन आता है कि ऐसी कौन सी कंट्री थी जो सबसे पहले अलग हुई किससे, यूएसएसआर से। Which country was the first country to become independent from USSR? तो आंसर क्या देंगे अपन, लिथुआनिया, ठीक है। सबसे पहले इंडिपेंडेंस मूवमेंट भी यहीं पर हुआ और सबसे पहले इंडिपेंडेंस भी इसी को मिला, लिथुआनिया को। 1988 में इंडिपेंडेंस मूवमेंट शुरू हुआ है, अभी ये अलग हुआ नहीं है, अलग करेंगे अपन इसको, ठीक है। समझ में आ गया? बड़े आगे चलिए।
ये हम लोगों ने देख लिया है। आगे आते हैं 1989 पे आते हैं, अक्टूबर 1989। Soviet Union declares that the Warsaw Pact members are free to decide their own futures. ठीक है, 1989 में soviet union का हेड mikhail gorbachev जब होता है 1989 में ये लोग क्या बोलते हैं, ये लोग बोलते हैं कि वॉर्सो पैक्ट के जितने भी मेंबर्स हैं, वॉर्सो पैक्ट कब बना था, 1955 आगे ना, और वॉर्सो पैक्ट को हम लोग ईस्टर्न अलायंस के नाम से भी जानते हैं, ईस्टर्न अलायंस के नाम से भी, आगे ना। तो अब क्या बोला गया, ये बोला गया कि वॉर्सो पैक्ट के जितने भी मेंबर्स हैं, ठीक है, वो इंडिपेंडेंट है अपना खुद का डिसीजन लेने का कि तुम्हें यूएसएसआर के साथ रहना है तो रहो, नहीं रहना है मत रहो, कम्युनिस्ट पार्टी के अंडर में रहना है रहो, कम्युनिस्ट पार्टी से अलग रहना है रहो, तुम्हारी मर्जी है, ठीक है। तुम्हें कैपिटलिस्ट बनना है बन जाओ, कम्युनिस्ट रहना है कम्युनिस्ट रहो, ठीक है, किसी की कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है। वेस्टर्न अलायंस को ज्वाइन करना है करो, ठीक है। तो हुआ क्या, 1989 में क्या बोला गया, soviet union ने डिक्लेयर करा, यानी कि यूएसएसआर ने डिक्लेयर करा कि जो वॉर्सो पैक्ट के मेंबर्स है वो सारे के सारे इंडिपेंडेंट है और उनको जो भी पोजीशन लेना है, जो भी साइड लेनी है वो कर, वो ले सकते हैं। Berlin Wall falls in November, ये इंपॉर्टेंट है, है ना, कि बर्लिन वॉल कब गिरी थी। तो हम सबको पता है कि बर्लिन वॉल जो 1961 में बनी थी वो 1989 में नवंबर में गिर जाएगी। डेट आप लोग मुझे बताएंगे कि वो एट्थ नवंबर है, नाइन्थ नवंबर है, टेंथ नवंबर है या इलेवेंथ नवंबर है, आप लोग मुझे बताएंगे वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। चलिए आगे आए, आगे आए। अब हम लोगों ने ये चीज़ तो पढ़ ली थी, बर्लिन वॉल टूट जाएगी 1989 में, तो 1990 में क्या हो जाएगा, 1990 में यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी, आगे ना। आइए देखते हैं 1990 फरवरी, फरवरी में देखते हैं क्या होगा। Gorbachev strips the Soviet Communist Party of its 72-year long monopoly on power by calling on the Soviet Parliament Duma to permit multi-party politics. अब देखो क्या होता है यहाँ पर, mikhail gorbachev जो है reforms लाने की बात तो कर रहा है, पॉलिटिकल सिस्टम ठीक करना है, है ना। अब जब पॉलिटिकल सिस्टम ठीक करना है, इसका मतलब क्या, इसका मतलब कम्युनिस्ट पार्टी जो कि यूएसएसआर में रूल कर रही थी अभी तक, यानी कि यूएसएसआर में कौन सा सिस्टम था, यूएसएसआर में सिस्टम था वन पार्टी सिस्टम, और इसी वन पार्टी सिस्टम को खत्म करने की बात करी किसने, खत्म करने की बात करी किसने, mikhail gorbachev ने 1990 में फरवरी में, ठीक है। क्यों खत्म करने की बात कर रहा है, देखो करप्ट हो चुके हैं ना ये लोग, है कि ना, इनके ऑफिसर्स करप्ट हो चुके हैं, इनके लीडर्स करप्ट हो चुके हैं और अपोजिशन भी नहीं है, है कि ना। तो mikhail gorbachev क्या कहता है, mikhail gorbachev पार्लियामेंट में जाता है, यूएसएसआर की पार्लियामेंट में, जो कि अब रशिया की पार्लियामेंट है, जिसको ड्यूमा बोला जाता है, है ना। जैसे हम लोगों ने करा था जर्मनी की पार्लियामेंट रिस्टैग, है ना, इंडिया की पार्लियामेंट संसद, बांग्लादेश की पार्लियामेंट जातीय संसद, उसी तरीके से किसकी पार्लियामेंट, ईरान की पार्लियामेंट मजलिस है ना, उसी तरीके से यूएसएसआर की पार्लियामेंट या रशिया की पार्लियामेंट को ड्यूमा बोला जाता है, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है कि ड्यूमा में खड़ा होता है mikhail gorbachev और बोलता है क्या कि हम अब क्या स्टार्ट करने वाले हैं, मल्टी पार्टी सिस्टम स्टार्ट करने वाले हैं। अब मुझे बताओ क्या कम्युनिस्ट पार्टी इसके लिए रेडी रहेगी? कम्युनिस्ट पार्टी बोलेगी भैया हम तो रेडी नहीं है इसके लिए, ये क्या बोल रहे हो तुम लोग, हाँ ना। तो अब सीन क्या है, 1990 में जो यूएसएसआर 1922 में बना था और 1922 से लेकर 1991 तक इस यूएसएसआर में दबदबा डोमिनेंस रहेगा किसका, कम्युनिस्ट पार्टी का। अब वो कम्युनिस्ट पार्टी को बोला जा रहा है कि भैया अब तेरे अलावा और भी पार्टीज रहेगी, ठीक है, मल्टी पार्टी सिस्टम होने वाला है यहाँ पर। यही तो reforms है, यही तो चेंज लाना है, हाँ कि ना, क्यों? ताकि सिस्टम अच्छे से चले, ठीक है। लेकिन कम्युनिस्ट पार्टी वाले नहीं मानेंगे, ठीक है, याद रखना इसको। आए क्या बोल रहा है, 1990 मार्च की बात कर रहा है। 1990 मार्च में Lithuania becomes the first of the 15 Soviet republics to declare its independence. Lithuania क्या बनती है? लिथुआनिया पहली कंट्री बनती है इन 15 रिपब्लिक्स की, इन 15 कंट्रीज में से लिथुआनिया सबसे पहली कंट्री बनती है जो क्या करेगी, जो अपना इंडिपेंडेंस मांगेंगी और बोलेगी कि भैया मैं, मैं आज़ाद हो रही हूँ, मैं अलग हो रही हूँ यूएसएसआर से, tata bye bye see you, ठीक है। तो लिथुआनिया के बारे में हम लोगों ने क्या याद रखा कि 1988 देखा हम लोगों ने कि Lithuania became the first country जो इंडिपेंडेंस मूवमेंट स्टार्ट करती है, और कब 1990 में मार्च में इसको इंडिपेंडेंस मिल जाता है। सबसे पहला इंडिपेंडेंस कौन सी कंट्री लेती है, ये क्वेश्चन पेपर में आता है बार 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 बार, तो याद रखना लिथुआनिया। और लिथुआनिया का कैपिटल क्या है वो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। आगे आते आगे आते 1990 जून, जून में आते 1990 जून में क्या हो रहा है, Russian parliament declares its independence from the Soviet Union. Russia ने बोला कि यूएसएसआर बाय बाय, मैं अलग हो रहा हूं, इंडिपेंडेंट हो रहा हूं, ठीक है। तो 1990 में 1990 जून में रशिया क्या बोल रहा है, रशिया कह रहा है कि इसको यूएसएसआर को, soviet union को, कि भैया अब मैं भी अलग हो रहा हूँ, लिथुआनिया तो हो ही चुका है, मैं भी अलग हो रहा हूँ। 1991 Yeltsin no longer in the communist party becomes the president of Russia. अब बोरिस येल्सिन के बारे में भी हम लोग पढ़ के आ चुके हैं, हाँ कि ना। बोरिस येल्सिन, बोरिस येल्सिन ये बंदा वो था जो बहुत पहले कम्युनिस्ट पार्टी छोड़ चुका था, आगे ना, कम्युनिस्ट पार्टी लीव कर चुका था, और ये वही बंदा है जो क्या करेगा, जो अब इलेक्शंस लड़ेगा, ठीक है। और अच्छा, मैंने तब तुम लोगों को ये भी बताया था कि इसने कम्युनिस्ट पार्टी छोड़ी और 1991 में क्या हो जाएगा, 1991 में उन्नीस सौ इक्यानवे 1991 में कूप भी होने वाला है, किसके अगेंस्ट में, gorbachev के अगेंस्ट में। और ये जो कूप है, ये जो कूप है, इस टाइम पीरियड में कम्युनिस्ट पार्टी के हार्ड लाइनर्स gorbachev से पावर छीन लेंगे और खुद के हाथ में पावर रखेंगे। तो बोरिस येल्सिन जिसको मेयर बनाया था मॉस्को का, किसने, gorbachev ने, ये क्या करेगा, gorbachev के सपोर्ट में आएगा और इस कूप के अगेंस्ट में बात करेगा, तो लोग साथ हो जाएंगे उसके, है ना। और ये भी बोलेगा कि कम्युनिस्ट पार्टी के साथ भी नहीं रहना हम लोगों को, और ये भी बोलेगा कि कूप भी गलत है, ठीक है। और बोरिस येल्सिन की पॉपुलैरिटी बढ़ जाएगी, बोरिस येल्सिन इलेक्शंस लड़ेगा और इलेक्शंस लड़ने के बाद सबसे पहला प्रेसिडेंट बन के दिखाएगा किसका, किसका, रशिया का, है ना, इंडिपेंडेंट रशिया का, जो कि अब यूएसएसआर का पार्ट नहीं है। 1991 अगस्त में आते हैं, the communist party hardliner stage an abortive coup against Gorbachev, ठीक है। तो 1991 अगस्त में क्या होता है, gorbachev के अगेंस्ट में कम्युनिस्ट पार्टी के हार्डलाइनर्स, कट्टर वाले लोग जो है, जो कतई कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी पे चलते हैं, वो लोग क्या करेंगे, वो लोग कूप करेंगे, पावर छीन लेंगे किसके हाथ से, gorbachev के हाथ से। 1991 सितंबर, three Baltic republics of Estonia, Latvia and Lithuania became United Nations members, later join NATO in March 2004। अब 1991 सितंबर में क्या हो रहा है, ये वाला क्वेश्चन भी पेपर में आता है, ठीक है। पेपर में क्वेश्चन कैसे आता है वो बताऊंगा मैं अभी आप लोगों को। लेकिन 1991 सितंबर में क्या हो रहा है, देखो जो भी इंडिपेंडेंट कंट्री होती है, जो भी इंडिपेंडेंट कंट्री बनती है, वो सारे के सारे कंट्रीज को यूनाइटेड नेशंस का पार्ट बनना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, है ना। क्यों? क्योंकि उनको जाकर यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में बैठना है और यहीं पर इंटरनेशनल सारी की सारी चीज़ें डिस्कस होती है। अरे हाँ कि ना। तो अब जब ये कंट्रीज इंडिपेंडेंट हो गई है, लिथुआनिया, लातविया, एस्टोनिया, ये लोग क्या करते हैं, ये लोग 1991 सितंबर में जाकर 1991 सितंबर में जाकर ये लोग पार्ट बन जाते हैं यूनाइटेड नेशंस का। और वॉर्सो पैक्ट तो एक तरीके से टूट ही जाएगा क्योंकि यूएसएसआर टूट जाएगा 1991 में। और 2004 में जाकर ये लोग नाटो के मेंबर्स बन जाएंगे, यानी वेस्टर्न अलायंसेस के मेंबर बन जाएंगे, यानी कि साइड स्विच कर दी इन लोगों ने अभी कंप्लीटली, हाँ कि ना। कैपिटलिज्म ले आएंगे, डेमोक्रेसी ले आएंगे, वो सारी की सारी चीज़ें पढ़ेंगे हम लोग। लेकिन अभी के लिए पेपर में क्वेश्चन क्या आता है, पेपर में क्वेश्चन आता है कि विच स्टेट, है ना, या which of the following states join NATO in 2004, है ना, या फिर ईयर के बारे में आ जाएगा कि किस ईयर में इन तीन बाल्टिक रिपब्लिक्स ने यूनाइटेड नेशंस को ज्वाइन किया था, तो 2004 जरूर याद रखना, ठीक है। आगे आते हैं हम लोग, आगे आते देखते हैं आगे क्या है हमारे पास। 1991 दिसंबर, दिसंबर 1991 में क्या है, Russia, Belarus and Ukraine decided to annul the 1922 treaty on the creation of the USSR। मैंने आप लोगों को बताया था कि यूएसएसआर जो है वो 1922 में बना था और एक ट्रीटी से बना था। उसी ट्रीटी को 1991 दिसंबर में खत्म करने की बात करेंगे अब। कौन कौन? रशिया, बेलारूस और यूक्रेन मिलकर, ठीक है। और किसकी लीडरशिप में? In the leadership of Boris Boris Yeltsin, क्योंकि बोरिस येल्सिन ही क्या करेगा, इन चीज़ों को अनाउंस करेगा, ठीक है। तो Russia, Belarus and Ukraine decided to annul 1922 treaty on the creation of the USSR and establish the Commonwealth of Independent States। और क्या बात करेंगे ये लोग? CIS बनाने की बात करेंगे, कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स। याद आया? कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स हम लोग पढ़ के आ चुके हैं। CIS एक ऐसा ग्रुप बनेगा जिस जिसका पार्ट कौन रहेंगे, जिसका पार्ट सारे के सारे पंद्रह कंट्रीज रहेंगे जो यूएसएसआर का पार्ट था, सिर्फ और सिर्फ कोऑपरेशन के लिए, पीस के लिए, फ्रेंडशिप के लिए, ठीक है। ये दूसरा यूएसएसआर नहीं है। आगे आते Armenia, Azerbaijan, Moldova, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan join the CIS। Georgia joins later in 1993। ये भी पेपर में क्वेश्चन आता है कि जॉर्जिया कब पार्ट बना था यूएसएसआर का, सॉरी सीआईएस का। तो जॉर्जिया जो है वो सीआईएस का पार्ट बना है 1993 में, ठीक है। बाकी सब लोगों को फाउंडिंग मेंबर्स बना दिया था, खास करके सेंट्रल एशियन कंट्रीज को, जिनके लिए वो शौक था कि भैया यार ये यूएसएसआर टूट रहा है ऐसे कैसे, है ना, कल तक हम लोग यूएसएसआर का पार्ट थे, आज तुम लोग कह रहे हो कि आज़ाद, तुम लोग सारे के सारे अलग, ठीक है। तो अब सीन क्या था, अब हो ऐसा रहा था कि इन सब लोगों को सेटिस्फाई करने के लिए सीआईएस का फाउंडिंग मेंबर बना दिया गया था और जॉर्जिया बाद में आकर ज्वाइन करेगा इनको 1993 में। Russia takes over the USSR seat in the United Nations, और रशिया जो है सक्सेसर बन जाएगा यूएसएसआर का, कहाँ पर, यूनाइटेड नेशंस में या यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में, दिसंबर 1991 में। और क्रिसमस का दिन 25 दिसंबर 1991 क्या हो रहा है, यूएसएसआर कंप्लीटली खत्म हो जाएगा। ये हमारे टाइमलाइन का लास्ट है। देखिए क्या बोल रहा है, Gorbachev resigns as the president of the Soviet Union, the end of the Soviet Union, ठीक है। और gorbachev क्या करेगा, mikhail gorbachev रिजाइन कर देगा as the president of the Soviet Union, as the president of USSR। और क्या हो जाएगा, soviet union जो है वो एंड हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, उसकी मौत हो जाएगी, उसको दफन कर दिया जाएगा और soviet union की कहानी, यूएसएसआर की कहानी यहाँ पर हो जाती है ख़त्म, ठीक है। चलिए, तो आज हम लोगों ने क्या करा, आज हम लोगों ने टाइमलाइन डिस्कस करी बहुत अच्छे से। हम लोगों ने देखा कि टग ऑफ वॉर कैसे हो रहा था, है ना, gorbachev की पॉपुलैरिटी कैसे कम होती जा रही थी, नेशनलिज्म का राइज कैसे कैसे हो रहा था, ठीक है। आशा करता हूँ कि आज वाला लेक्चर जो है आप लोगों को बहुत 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 पसंद आया होगा। पसंद आया है तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों को दिखाइए, मुझे दिखाइए, बहुत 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 सारा प्यार। और ऐसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोज़ लेकर मैं मोइन पठान आप लोगों के सामने रोज़ बरोज़ आता रहूँगा। तब तक के लिए मोइन पठान आप सबसे कहता है जय हिंद।